नमस्कार मैं पंकस दुभी और आप दीख रहे हैं सागार टाइम्स न्यूज में आपका स्वागत है पेश है ललितपुर जिला अपडेट भूपाल में हुए सेक्स रैकेट कान के खुलासे में साथ यूबग जनपद ललितपुर के शामिल है गत दिवस देर शाम पुलिस ने चापे मारी के दोरान पकड़ा था सेक्स रैकेट पांच लड़कियों के साथ पकड़े गए थे नौ लड़के देर राग पुलिस नहीं छापामार कारवाई के दोरान एक बड़ी सेक्स रेकेट कांड पकड़ने में सफलता प्राप्त की है पुलिस के अनुसार जिसमें पांच लड़कियां और नौ लड़के शामिल बताए गए है उप मामला मध्य प्रदेश की राजधानी भूपाल के स्थानिय शहर का है इस मामले की खास बात यह है कि पकड़े गए नौ लड़कों में से साथ लड़के जनपद ललित्पुर की बदाए गए हैं जो इस सेक्स रेकेट कांड में शामिल थे मिली जानकारी के अनुसार गत 18 अगस्त को अतिरिक पुलिस महानी देशक गूपाल उपेंडर जैन एवं पुलिस उत महानी वीक्षक गूपाल शहर इर्शाद बनी के दिशा निर्देशन में अपराध और अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए जब थाना प्रभारी प्राती बन एवं तीम द्वाराक्षेत्र होटल लॉच धर्मशालाप फार्म हाउस की चेक कर रहे थे तभी मुपिर द्वारा सूचना प्राप्थुएर की साक्षी धाबात रहे के पास होटल द लेक बर्बन में पवन नाम का व्यक्ति अपनी सहयोगी पूजा के साथ दे सूचना के आधार पर जब एक पूलिस कर्मी को ब्राहग बना कर द लेक बर्बन होटल में भीजा गया जिसके पश्चात सूचना सही पाई गई जिसके बाद पुलिस की छापामार कारेवाही के दौरान वहां से पांच लड़किया और नौ लड़के गिरफ्तार किये गए जो सैक्स रेकेट कान में समलिप्त थे लड़कियों से पूचताच की गई तो उन्होंने स्वीकार किया कि वह लंबे समय से शहर के विभिन होटलों में जाती है एवं पवन एवं पूजा के द्वारा पहुँचाए गाई ग्राहकों के साथ देहवया पार एवं अनैतिक धन लाभर्जित करती है इसी दौरान पुलिस द्वारा पकड़े गए नौ लड़कों में से सभी साथ लड़के जनपद ललितपुर के निवासी बताए गए हैं जिनमें आकार शर्मा उर्फ विक्की पिता उमाशंकर उमर 26 साल अर्पित जैन पिता महिंद्र कुमार उमर 27 साल नवल सिंग प्रजापती पिता फूल सिंग उमर 31 साल अमित सोनी पिता कैलाश उमर 32 साल निवासी आजातपुरा विशाल जैनพता सुरेंद्र कुमार उमर 26 साल अंजल जैन उर्फ राज़ू पिता अरविंद कुमार ऊमर 27 साल निवासी तालाफुरे और सौरग नायक पिता राजकुमार नायक उमर 27 साल निवासी शहर कोतवाली ललितपूर शामिल है इनकी साथ दो अन्य वाहय जन्पदों के बताए गए हैं। घुपाल कुलिस ने पकड़े गए सभी लड़की-लड़कियों के खिलाव सुसंगत धाराओं में मामला दर्जकर कार्यवाही की है।